Hello students, welcome to study for civil services. Today is 8th of June 2020 and guys current affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1 2 3 4 देखने को मिलता है, तो यहाँ पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग news को कवर करते हैं। आज हम लोग सबसे पहले पेपर टू से रिलेटेड टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, क्योंकि पेपर वन से रिलेटेड कोई news नहीं आई है। फिर हम लोग पेपर थ्री की news को डिस्कस करेंगे। सो गाइस, समय ना वेस्ट करते हुए पेपर टू की पहली news से शुरू करते हैं। बात हो रही है यहाँ पर Kohala hydro electric power project के बारे में। तो आपसे डायरेक्टली इसकी लोकेशन पूछी जा सकती है कि ये Kohala hydro electric power project कहाँ पर बनने वाला है। तो याद रखिएगा गाइस, चाइना और पाकिस्तान ने इस प्रोजेक्ट को फाइनलाइज कर दिया है और ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में बनाने की बात की जा रही है। और यहाँ पर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो होता हुआ गुजरता है, यानी गुजरता हुआ जो हम लोग को नजर आता है, तो वहाँ पर इस प्रोजेक्ट को बनाने की बात की जा रही है। अब देखिए, ऑलरेडी हम लोग कुछ दिनों से देख रहे हैं कि चाइना और इंडिया के टर्म्स जो है, इंटरनेशनल रिलेशंस जो है वो खराब होते हुए नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान और इंडिया के तो ऑलरेडी काफी समय से हम लोग को टर्म्स खराब होते हुए दिख ही रहे थे, बट अभी इंडिया और चाइना के भी टर्म्स जो है वो खराब होते हुए काफी गंभीर तरीके से अब नजर आ रहे हैं। चाहे अगर आप बात ले लो, ये जो बॉर्डर में जो डिस्प्यूट हुआ था अभी कुछ समय पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था, जो लद्दाख में और जो सिक्किम में जो डिस्प्यूट हुआ था, ये इंडिया चाइना बाउंड्री पे हम लोग को जो देखने को मिला था, दोनों कंट्री के सोल्जर जो है वो आपस में भिड़ गए थे। आपको आइडिया होगा, पता होगा, हम लोग ने डिस्कस भी किया है कई बार उस टॉपिक को। और उसके बाद फिर ये प्रोजेक्ट की जो बात हो रही है, तो ये रिलेशंस जो है वो दोनों कंट्रीज के बीच में काफी खराब होते हुए अब नजर आ रहे हैं। तो इस प्रोजेक्ट के बारे में भी आप अपने मेंस में जो है वो मेंशन करेंगे। प्रीलिम्स के लिए तो ये इक्वली इंपॉर्टेंट है, but mains point of view से भी आप इस प्रोजेक्ट के बारे में मेंशन कीजिएगा। अब इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए दोनों कंट्रीज जो है चाइना और पाकिस्तान ये एग्री हो गई हैं और कहा जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट का ऑपरेशन जो है वो 2025 तक शुरू हो जाएगा। अभी देखिए, इंडिया इस प्रोजेक्ट को लेकर अभी प्रोटेस्ट भी कर रही है, विवाद भी कर रही है। और ये जो प्रोजेक्ट है ये आपसे ये भी प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि ये किस नदी के ऊपर बनाने की बात हो रही है, तो झेलम नदी, झेलम नदी का नाम आपको थोड़ा सा प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि एक बार जब ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा तो पाकिस्तान को ये क्लीन और लो कॉस्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कराएगा। बताया जा रहा है कि पांच बिलियन यूनिट से भी ज्यादा जो इलेक्ट्रिसिटी जो है बहुत ही कम कीमत पर पाकिस्तान के कंज्यूमर जो है उनको प्रोवाइड की जाएगी इस Kohala hydro electric power project के थ्रू, जब ये बनकर एक बार तैयार हो जाएगा। तो ऐसी चीज यहाँ पर बताई जा रही है। और इससे पहले भी इंडिया ने प्रोटेस्ट किया था, पाकिस्तान का जो एक प्लान था, जिस प्लान के तहत वो डैम बना रहा था गिलगित बाल्टिस्तान रीजन में, तो उसको भी इंडिया ने प्रोटेस्ट किया था। और अब देखिए पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में अगेन पाकिस्तान और चाइना जो है उसका हस्तक्षेप हम लोग को इस प्रकार से इस प्रोजेक्ट के थ्रू जो है वो देखने को मिल रहा है। तो इसकी एक जानकारी आप लोग को प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से पता होनी चाहिए। बाकी इंडिया चाइना रिलेशंस और इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस अच्छे से प्रिपेयर करके रखो, ये मेंस में इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और गिलगित बाल्टिस्तान रीजन का जो इशू है ये ऑलरेडी मैं कवर करा चुका हूं। जो नए बच्चे आज पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, मैं तो आपसे कहूँगा कि पिछले तीन, कोई मतलब दो साल तो नहीं, बट एटलीस्ट पिछले तीन चार महीने के पूरे वीडियोस देख डालो, क्योंकि वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं। उन वीडियो से क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज्यादा है इस साल एग्जामिनेशन में और अगले साल भी, राइट। तो ये चीज यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा करना है, ये वाली चीज, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट था। अब बात करेंगे स्वदेश के बारे में। स्वदेश क्या है? Skilled workers arrival database for employment support, ये एक इनिशिएटिव हम लोग को देखने को मिल रहा है। किस चीज का इनिशिएटिव है गाइस? ये इनिशिएटिव जैसे कि आपको पता होगा कि वंदे भारत जो मिशन है, हम लोगों ने वंदे भारत मिशन के बारे में बात करी थी कुछ समय पहले। तो देखो वंदे भारत मिशन के थ्रू हमने क्या देखा था कि हमारे जो indian गवर्नमेंट जो है वो क्या कर रही है, जो दूसरी कंट्री में जो लोग फंसे हुए हैं तो उनको वापस जो है वो लेकर आ रही है, इंडिया में लेकर आ रही है। कोरोना वायरस के चलते सब जगह लॉकडाउन हो गया था, तो काफी सारे लोग दूसरी कंट्रीज में फंसे हुए थे हमारे indian सिटीजन्स, तो उनको वहाँ से इवैक्यूएट करने का ये, अ, एक एक्सरसाइज हम लोग को वंदे भारत मिशन की देखने को मिली थी, राइट। तो ये वाली चीज आपको पता होगी, इसका आइडिया होगा आपको। अब जो लोग वहाँ यहाँ पर वापस आ गए इंडिया के अंदर, तो वो स्किल्ड लोग हैं, उनके पास वेरियस स्किल्स है, वेरियस चीजों के बारे में उनको पता है, राइट। तो उनकी, उनका एक डेटाबेस तैयार किया जा रहा है कि वो लोग जो है वो किस किस फील्ड में, किस किस एरियाज में जॉब कर सकते हैं। तो अब जब एक बार डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा तब क्या होगा कि एम्प्लॉयर्स जो होंगे वो डायरेक्टली इन लोगों से कनेक्ट कर पाएँगे, राइट। और ये जो लोग यहाँ पर इंडिया में आ चुके हैं, दूसरी कंट्री में जो रह, रह रहे थे कुछ समय से और फिर वो इंडिया वापस आ गए हैं, तो इनको यहाँ पर इंडिया में तुरंत जो है वो जॉब मिल जाएगी। तो इंडिया में एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करने के लिए, स्पेशली उन लोगों के लिए जो दूसरी कंट्री से हमारी, यानी कि हम indian सिटीजन ही है बट वो दूसरी कंट्री में गए हुए थे पढ़ाई के पर्पस के लिए या फिर दूसरे जॉब वगैरह के पर्पस के लिए, बट अभी उनको इवैक्यूएट करके वापस इंडिया लाया गया है। तो इसके लिए उनको जॉब मिल जाए इंडिया के अंदर, और जो अनएम्प्लॉयमेंट का जो इशू हमारी कंट्री में चल रहा है और जो अभी इकोनॉमिक, अ, जो रिसेशन का इशू जो हम लोग देख रहे हैं, तो उसको टैकल किया जा सके। तो इसको लेकर एक स्वदेश जो है वो इनिशिएटिव शुरू किया है भारतीय सरकार ने, indian गवर्नमेंट ने। तो इसके बारे में आप लोग को थोड़ा सा एक आइडिया होना चाहिए, ठीक है। ये वाली चीज हमने देखी। इसके अलावा ये एक ज्वाइंट इनिशिएटिव है ministry of skill development and entrepreneurship का, सिविल एविएशन मिनिस्ट्री का और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री का। ये जरूर याद रखिए, कभी-कभी डायरेक्टली मिनिस्ट्री जो है वो पूछ ली जाती है, ठीक है। अब देखो मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, इस टॉपिक को भी आगे और हम लोग बात करेंगे, बट बिफोर that एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगा। आप मुझे बताइए कि कौन सी स्टेट है जिसने अभी रिसेंटली माइग्रेंट वर्कर्स के लिए स्किल मैप जारी किया है। जैसे कि अभी हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं ना कि वो वंदे भारत मिशन के थ्रू जो भी, जो दूसरी कंट्री से जो लोग आए हैं, भारतीय जो सिटीजन जो दूसरी कंट्री से हम लोग लेकर आए उन लोगों को, तो उनको यहाँ पर जॉब्स दी जा रही है। वैसे ही एक स्टेट है जिसने माइग्रेंट वर्कर्स के लिए इस प्रकार का डेटा जो है वो जारी किया है, यानी कि स्किल मैप जो है वो जारी किया है, मतलब ये प्रैक्टिस जो है वो शुरू करी है। तो आप मुझे फटाक से बताइए नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख कर कि वो स्टेट का नाम क्या है और वो कौन सी पहली स्टेट है जिसने इस प्रकार का मैप लेकर आई है, राइट। तो इसके बारे में मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूं ऑलरेडी, तो देखते हैं किसको इसका आंसर पता है। नीचे कमेंट बॉक्स पर तुरंत लिखकर बताइएगा आंसर।
अब इसके अलावा जो ये लोग आ रहे हैं, मैंने भी आपको पूरा बता ही दिया। इसमें एक और चीज ध्यान रखिएगा, ये लोग को स्वदेश स्किल कार्ड इसको फिलअप करना पड़ेगा, यानी कि इन लोग को अगर जॉब वगैरह चाहिए तो इनको ये कार्ड को फिलअप करना पड़ेगा और ये ऑनलाइन जो है ये कार्ड इनको मिलेगा। और जैसे ये कार्ड को फिल करेंगे उसके बाद जो है उनको जो है वो कंपनीज वगैरह जो है वो उनसे कांटेक्ट करना शुरू कर देंगी, क्योंकि यहाँ पर ये जो, जो फॉर्म भरवाया जा रहा है इसमें वो अपनी स्किल्स के बारे में मेंशन करेंगे, अपनी जॉब प्रोफाइल के बारे में मेंशन करेंगे, यानी कि रेज्यूमे है एक प्रकार है इनका यहाँ पर, जो कि अलग-अलग कंपनीज तक पहुंचा दिया जाएगा और फिर कंपनीज जो है वो उनकी कंपनीज की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इन लोगों से जो है वो कॉन्टेक्ट करेंगी जो इंडिया के अंदर आए हैं दूसरी कंट्री से, राइट। तो ये एक चीज आप लोग को इसके बारे में पता होनी चाहिए। और इसका मेजर मकसद क्या है कि लोगों को जॉब वगैरह ऑफर करना, जॉब प्रोवाइड कराना, और जो लोग अभी आए हुए हैं उनकी स्किल्स और एक्सपीरियंस के ऊपर बेस जो है एक अच्छा खासा डेटाबेस क्रिएट कर देना। तो ये इसका मेजर मोटे-मोटे तौर पर ऑब्जेक्टिव हम लोग को देखने को मिला, राइट। अब देखिए, अब हम लोग को देखने को मिल रहा है कि इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए सरकार जो है वो दो बॉडीज सेटअप करने की बात कर रही है। एक है एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज और दूसरी है प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल्स। अब क्या होगा, ये जो ग्रुप जो सेटअप किए जा रहे हैं, यानी कि ये दो बॉडी सेटअप की जा रही है, वो क्या करेंगी, हमारी कंट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करेंगी कि ज्यादा से ज्यादा हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट आ सके, राइट। तो इस चीज की आपको एक जानकारी होनी चाहिए। इसके बारे में और थोड़ी सी बात करें तो सबसे पहले तो एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज, इसके अंदर कौन से मेंबर्स होंगे। अब देखो सेक्रेटरी की बात की जा रही है, लगभग आपको इसमें पूरे के पूरे IAS ऑफिसर्स देखने को मिलेंगे। जब आप IAS बन जाओगे तो हो सकता है कि आप भी इस प्रकार की कमेटी के अंदर एक सदस्य बनो, तो कितना अच्छा लगेगा। तो अभी से मोटिवेशन लेते हुए पढ़ाई करो ढंग से, अच्छे से। तो देखो गाइस, ये जो एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज है इसके अंदर होंगे कैबिनेट सेक्रेटरी जो होंगे ये चेयरपर्सन होंगे, और department for promotion of industry and internal trade के सेक्रेटरी हम लोग को देखने को मिलेंगे, नीति आयोग के सीईओ देखने को मिलेंगे, डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स के सेक्रेटरी, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के secretary, department of economic affairs के सेक्रेटरी और डिपार्टमेंट ऑफ कंसर्न। इसका मतलब क्या है कि जैसे कि मान के चलो कि आगे चल के किसी और सेक्टर में, यानी कि ये जो सेक्रेटरीज हैं इनको किसी और सेक्टर में काम करना है जो कि इन सेक्टर से अलग हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो फिर उस, उस उसके सेक्रेटरी को, उस फ-, फ-, फलाना डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी को फिर इनवाइट किया जाएगा, इसका मेंबर जो है वो बनाया जाएगा, ठीक है। तो ये फ्यूचर प्रोसेस है जो कि बाद में डिसाइड की जाएगी, तो इसके लिए एक अलग से सीट जो है वो खाली करके रखी हुई है, ठीक है। तो ये बात करी हम लोगों ने एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज के बारे में, ठीक है। तो ये एक ग्रुप हम लोग को ये देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा दूसरा जो सेल है वो प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसके नाम से जन्म आ रहा है, ये क्या करेगी, प्रोजेक्ट डेवलपमेंट के ऊपर काम करेगी। इसका मेजर मकसद ये होगा कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में कोऑर्डिनेशन करके एक ऐसे प्रोजेक्ट डेवलप किए जाएं जो कि, देखो आपको पता होगा काफी सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जो कि स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों मिलकर उस प्रोजेक्ट पे काम करती हैं। तो इसका मेजर मकसद होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के कोऑर्डिनेशन से प्रोजेक्ट्स को डेवलप किया जाए जिस पर इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट जो है वो सीक किया जा सके, यानी कि ऐसे प्रोजेक्ट जिसमें इन्वेस्टमेंट जो है वो, अ, मतलब अट्रैक्ट किया जा सके। तो ऐसे प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए ये बॉडी जो है वो बनाई जा रही है, राइट। और इसमें हम लोग को देखने को मिलेगा कि यहां पर ज्यादा से ज्यादा ऐसे प्रोजेक्ट जो है वो बनाए जाएंगे जिसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकेगा और इससे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का इनफ्लो भी जो है वो बढ़ेगा। अभी देखिए मेन काम सरकार का क्या है, इकोनॉमी जो है वो अनस्टेबल हो गई है, रिसेशन के पीरियड में हम लोग को देखने को मिल रही है, तो उसको हम लोग को स्टेबल करना है। और स्टेबल चीजें कब होंगी, जब काम वगैरह शुरू होगा, जब प्रोजेक्ट्स वगैरह शुरू होंगे, राइट। तो इसके लिए कि यहाँ पर प्रोजेक्ट्स बनाए जाएं और अब प्रोजेक्ट्स बन जाएंगे तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट के लिए सेक्रेटरीज मिलकर काम करेंगे कि कैसे इन्वेस्टमेंट इनको अट्रैक्ट करना है, सीक करना है, उस पर ये पॉलिसीज जो है वो बनाएंगे वेरियस, राइट। उसके बाद फिर हम लोग को देखने को मिलेगा कि इन्वेस्टमेंट आएगा कंट्री के अंदर, काम धंधा शुरू होगा, लोगों को जॉब वगैरह मिलेगी और जो प्रॉब्लम्स जो चल रही है आज की रेट में वो टैकल होगी। तो आज की रेट की जो प्रॉब्लम्स जो चल रही हैं इकोनॉमी से रिलेटेड, उसको टैकल करने के लिए दो वेरियस बॉडीज बनाई गई हैं। कंसेप्ट क्लियर है पूरा। अब आगे की बात करें तो ये देखो, ये सिर्फ इतना था, इसकी जानकारी आपको इतनी होनी चाहिए थी बस। इसके अलावा बात करेंगे ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स के बारे में। ऐसा क्वेश्चन पहले भी civil services में पूछा जा चु-, जा चुका है कि ये जीईपी जो है वो किसके द्वारा रिलीज की जाती है। तो याद रखिएगा world bank, world bank release करती है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट को। तो ये चीज बिल्कुल क्लियर रखो आप लोग। अब देखिए अभी हम लोग को देखने को मिल रहा है कि इसकी रिपोर्ट में पाया गया है कि कोरोना वायरस जो अभी चला है, लॉकडाउन वगैरह जो हम लोग को देखने को मिला है, उसके चलते इकोनॉमिक ग्रोथ में बहुत ही सीवियर इफेक्ट पड़ा है और शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों ही इफेक्ट हम लोग को इकोनॉमिक ग्रोथ में देखने को मिल रहे हैं। तो इस, किसके बारे में जानकारी आप सभी लोगों को है कि लॉकडाउन के चलते बड़ा नुकसान हुआ है और ग्रोथ जो है वो बिल्कुल भी नहीं हम लोग को देखने को मिल रही है इकोनॉमी में, है ना। तो ये एक चीज इसने बताई इसकी रिपोर्ट में। इसके अलावा ये बहुत ही मतलब चिंताजनक बात यहां पर बताई गई है। यहां पर बताया जा रहा है कि 60 मिलियन लोगों की नौकरी जो है वो जा सकती है, 60 मिलियन लोग जो है वो एक्सट्रीम पॉवर्टी में आ सकते हैं 2020 में, एक्सट्रीम पॉवर्टी में। और इस चीज यानी कि जो फिगर जो बताया जा रहा है ये इंक्रीज होगा। इस चीज को आप नोट डाउन कर लो, मेंस के लिए ये आपके काफी काम में आने वाला है कि 60 मिलियन लोग अत्यधिक गरीबी में जा सकते हैं, धकेले जा सकते हैं, इस चीज के चलते उनकी नौकरी वगैरह जा सकती है और बहुत बुरी स्थिति जो है वो उनकी हो सकती है। पूरी दुनिया भर का ये इसने एक आंकड़ा दिया है। तो आप अपने मेंस में इस फिगर को मेंशन करेंगे और सोर्स में लिखेंगे ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट जो कि रिलीज की जाती है वर्ल्ड bank के द्वारा, उसने ये बताया है। ठीक है, इससे क्या होता है, आंसर आपका अच्छा दिखता है और जो एग्जामिनर है जो आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसको लगता है कि हाँ भाई सामने वाले ने पढ़ा हुआ है। और दूसरी बात, प्रीलिम्स के लिए भी ये टॉपिक इक्वली इंपॉर्टेंट है, राइट, जो चीज मैंने भी आपको बताई। अब देखिए emerging market and developing economies, ये इसका मतलब क्या है, सिंपली जो डेवलपिंग कंट्रीज जो होती है ना उसकी बात हो रही है। ये जो डेवलपिंग कंट्रीज है बताया जा रहा है कि वो बहुत ही ज्यादा कमजोर अब हम लोग को देखने को मिलेगी, वल्नरेबल हम लोग को देखने को मिलेगी, उस पर इंपैक्ट ज्यादा हो सकता है। और यहां पर बताया जा रहा है कि ये जो डेवलपिंग कंट्रीज है इन, इनके पास हम लोग को देखने को मिल रहा है कि 3 से लेकर 8% का लॉस जो है वो हो सकता है, आउटपुट लॉस, उत्पादन में नुकसान 3 से 8% का शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए हो सकता है और हो ही रहा है, ये चीज तो हम लोग देख ही रहे हैं, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और ये सेमी एनुअल इसकी पब्लिकेशन हम लोग को देखने को मिलती है जो कि वर्ल्ड इकोनॉमी के बारे में कुछ चीजें बताती है जीईपी के थ्रू, ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट के थ्रू। तो ये सिर्फ आप इतनी सी चीज याद रखिएगा कि हर 6 महीने में इसकी रिपोर्ट आती है और ये पूरे दुनिया भर में इकोनॉमी के क्या हालचाल है उसके बारे में बताती है ये रिपोर्ट, ठीक है।
अब बात की जा रही है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के बारे में। तो 5 जून को मैंने आपसे पूछा भी था कि आज बताइए कौन सा दिन है। लगभग सभी लोगों ने इसका करेक्ट आंसर दिया था, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे आता है 5 जून को, फिफ्थ ऑफ जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, विश्व पर्यावरण दिवस आता है। मैं अक्सर UPSC civil services के स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि आपको डेट वगैरह याद नहीं रखनी है, बट इस प्रकार की जो डेट्स होती हैं वो अच्छे से याद रखो, क्योंकि ऐसी डेट्स एग्जामिनेशन में अक्सर पूछी जा चुकी हैं, दोबारा से पूछी जा सकती हैं। अभी देखिए इस साल की इसकी जो थीम है 2020 की वो है बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी के ऊपर ज्यादा फोकस किया गया है और a concern that is both urgent and existential, तो एक ऐसा कंसर्न, कंसर्न जो कि अर्जेंट भी है और बहुत ही अत्यधिक जरूरी भी हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये इस चीज पर जो है वो, ये हम लोग को थीम देखने को मिल रही है। और होस्ट कंट्री जो है वो कोलंबिया और जर्मनी हम लोग को देखने को मिल रही है। अब 5 जून को ही क्यों वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है, तो इस चीज पर भी थोड़ा गौर रखिएगा कि ये पहला दिन था यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस का, जो कि ह्यूमन एनवायरनमेंट के ऊपर बेस्ड हम लोग को देखने को मिला था, जो कि हुआ था स्टॉकहोम स्वीडन के अंदर जून 5 से लेकर जून 16 के बीच में हम लोग को 1972 में देखने को मिला था। तो ह्यूमन एनवायरनमेंट के ऊपर जब यूनाइटेड नेशन का जो कॉन्फ्रेंस हुआ था उसका पहला दिन पड़ा था जून 5 को, इसलिए जून 5 जो है वो हम लोग को देखने को मिलता है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के तौर पर मनाया जाता है। तो ये वजह है 5 जून की। तो ये चीज भी आप लोग को एक वजह इन जनरल पता होनी चाहिए, ठीक है। अब आगे की बात करें तो देखो ये लीबिया नाम की एक कंट्री है। अब लीबिया के अंदर अभी कुछ समय पहले एक इशू हम लोग को देखने को मिला था, जो कि पूरा का पूरा मैं आप लोग को कवर करवा चुका हूं। अभी news में जो आया है वो यह आया है कि यूनाइटेड नेशन की गवर्नमेंट जो लीबिया के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है, तो उन्होंने त्रिपोली को, त्रिपोली बेसिकली लीबिया की कैपिटल है, तो यहां से हफ्तार की फोर्सेस को जो है वो इन्होंने हटा दिया है। यानी कि, अ, मतलब इस एरिया पर जहां पर हफ्तार की फोर्सेस आ गई थी, हफ्तार की फोर्सेस ने जो है वो लीबिया को अटैक किया था, लीबिया की कैपिटल को अटैक किया था। तो यहां पर जो है वो यूनाइटेड नेशन की गवर्नमेंट ने वापस जिस एरिया पर इन्होंने अटैक किया था हफ्तार की फोर्सेस ने, तो उस एरिया पर वापस से अपना कब्जा हासिल कर लिया है, क्योंकि ये यूनाइटेड नेशन की ही गवर्नमेंट के ऊपर यहां पर अटैक किया गया था, अ, त्रिपोली में, तो इसीलिए यहां पर अभी प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट आउट करी है यूनाइटेड नेशन की गवर्नमेंट ने। बट अभी देखिए या-, ये वाली जो कंट्री है ये काफी कंट्रोवर्शियल इसके, अ, पॉलिटिकल चीजें हम लोग को देखने को मिलती है। अगर पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की बात करें इस कंट्री की तो काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल है। और जिन बच्चों ने ऑलरेडी मेरे इस लेक्चर को देख लिया होगा वो जाकर एक बार रिवाइज कर लें, और जिन बच्चों को नहीं पता है जो नए जुड़े हैं हमारे साथ, मैं आपको बो-, बता दूंगा इसकी अगर आप ये वाला मेरा टॉपिक देख लोगे, ये 10 या 15 मिनट का टॉपिक मैंने इसमें समझाया है आपको, इसमें आपको पूरा का पूरा लीबिया कंट्री के बारे में A to Z starting from जब से ये कंट्री जो है वो एस्टैब्लिश हुई है तब से लेकर जो विवाद जो हुए हैं पूरा का पूरा मैंने आपको सॉल्व कराया हुआ है, राइट। और आज की रेट में क्या स्थिति है वो भी आप, क्योंकि देखो आज की रेट में ये कंट्री के बारे में 2-3 बार news में आ चुका है, तो इससे रिलेटेड मेंस में भी और प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा इस वीडियो को जरूर जाके देखो। कहां पर मिलेगा ये वीडियो, तो ONLY CURRENT AFFAIR नाम का हमारा यूट्यूब के अंदर चैनल है। अगर आप ये वीडियो जो अभी देख रहे हो, अ, 8 जून का, ये अगर फेसबुक पे या किसी और प्लेटफॉर्म पे देख रहे हो तो यूट्यूब पे जाओ, यूट्यूब पे ONLY CURRENT AFFAIR हमारा एक चैनल है, यहाँ पर पहले तो इस चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लो और यहाँ पर जो है वो 20 अप्रैल 2020 का वीडियो है, डला हुआ है, जिसको आपको देखना है। अगर आपको डायरेक्टली इस वीडियो को सर्च करना है तो आपको क्या करना है, 20 अप्रैल 2020 लिखिएगा, इसके आगे ONLY current affair लिख दीजिएगा, सबसे टॉप में जो वीडियो आएगा वही मेरा वीडियो है। और इस वीडियो में 12 मिनट 10 सेकंड पे आप जाओगे तो ये टॉपिक मैंने डिटेल में आप लोग को एक्सप्लेन कराया हुआ है, इसको जरूर देखना क्योंकि इस ये टॉपिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और लाइक का बटन हिट कर दिया करो यार, आप लोग काफी कम लोग जो है वो लाइक हिट करते हो, लाइक जरूर हिट किया करो। उससे क्या रहेगा कि यूट्यूब जो है वो हमारे इस लेक्चर को रिकमेंड करता है दूसरे लोगों को, राइट। तो आप थोड़ा सा जो अगर आप रेगुलर व्यूअर हो मेरे तो लाइक जरूर हिट करके जाया करो यार, राइट। चलो अब आगे की बात करें, ये जरूर देख लेना आप, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था। इसके अलावा PLFS, periodic labour force survey की बात कर रहे हैं। इंडिया में पहली बार कंप्यूटर, अ, बेस्ड सर्वे हम लोग को ये देखने को मिला था। इस सर्वे के अंदर एस्टिमेशन लाया गया था कि हमारी कंट्री के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितना है, एम्प्लॉयमेंट रेट कितना है, तो ये पूरी चीज हम लोग को इस सर्वे के थ्रू देखने को मिलती है। हालाँकि नाम से ही समझ में आ रहा है पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे, हमारी कंट्री के अंदर लेबर्स की क्या स्थिति है, कितने लोग एम्प्लॉयड हैं, कितनी वर्कफोर्स हमारी कंट्री के अंदर है, कितने अनएम्प्लॉयड है, तो उसके बारे में सर्वे के थ्रू जो है वो थोड़ी जानकारी मिलती है। इसमें लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट देखने को मिलता है, वर्कर, अ, पॉपुलेशन रेशियो हम लोग को देखने को मिलता है, प्रपोर्शन अनएम्प्लॉयड देखने को मिलता है और अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये चार चीजें देखने को मिलती हैं और अभी ये इसकी रिपोर्ट आई है तो उसकी हम लोग चर्चा करेंगे। बट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो कि प्रीलिम्स में आ सकती है, इसमें दो चीज आप याद रखिएगा। ये जो सर्वे है ये रूरल एरियाज का भी सर्वे हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि गाँव क्षेत्र का भी ये सर्वे, अ, डिजाइन होता है और अर्बन एरियाज के लिए भी, शहरी एरियाज के लिए भी ये सर्वे डिजाइन किया जाता है। अब देखो जो, जो गाँव क्षेत्र का जो सर्वे होता है वो साल में एक बार हम लोग को देखने को मिलता है, बट शहरी क्षेत्रों का जो सर्वे होता है वो हर चार महीने में हम लोग को देखने को मिलता है, क्वार्टरली बेसिस पर ये सर्वे हम लोग को नजर आता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल अच्छे से चीज याद रखना, ये वाली नीचे वाली दो लाइन ये प्रीलिम्स में जो है वो आ सकती है इससे रिलेटेड, और याद रखना कि ये पहला कंप्यूटर बेस्ड सर्वे हमारे इंडिया का हम लोग को देखने को मिलता है। अब आइए इसमें इस सर्वे के अंदर जो है वो किस चीजों के बारे में बात की गई है उसकी हम लोग बात करेंगे। बट बिफोर that अच्छा एक दो चीजें और याद रखने की है, जैसे कि सर्वे के अंदर एजुकेटेड और अनएम्प्लॉयड पीपल, इसका भी डिस्ट्रीब्यूशन हम लोग को देखने को मिलता है कि कौन लोग एजुकेटेड हैं, कौन लोग अनएम्प्लॉयड हैं, राइट। इसके अलावा इसमें हम लोग को यह भी देखने को मिलता है कि किन लोगों के पास कौन सी कौन सी स्किल्स हैं, तो वो भी एक चीज जो है वो नजर आती है यहाँ पर। उससे क्या रहता है कि इंडस्ट्रीज जो होती है वो ज्यादा से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉय कर सकती है, क्योंकि इस प्रकार का जब सर्वे बनता है जिसमें प्रॉपर तरीके से लोगों का डेटा एक जगह पर रखा रहता है। अब काफी सारे ऐसे लोग हैं जो बेरोजगार हैं बट उनके पास स्किल है, अब और एक इंडस्ट्री है जिसको उस स्किल की आवश्यकता है, तो ये क्या करेंगे, ये सर्वे को देखकर उस इंसान को कॉन्टेक्ट करेंगे, उस एम्प्लॉय को कॉन्टेक्ट करेंगे और वो उसको नौकरी दे देंगे। तो ये इस सर्वे का महत्व हम लोग को देखने को मिलता है। Got it. अगर मेंस वगैरह में आता है तो आप इस प्रकार से जो इस प्रकार के जो सर्वेज वगैरह जो होते हैं, अ, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड या इस प्रकार के लेबर फोर्स के जो सर्वे होते हैं, तो उसमें आप ये वाला पॉइंट जरूर मेंशन कीजिएगा कि अगर एक प्रॉपर डेटाबेस बना रहेगा तो उससे क्या रहेगा कि जो एम्प्लॉयर जो होगा वो तुरंत उस डेटाबेस के थ्रू एम्प्लॉय से कांटेक्ट कर सकेगा और उसको तुरंत एम्प्लॉय को भी जॉब मिल जाएगी और एम्प्लॉयर को ऑब्वियस ही बात है कि वर्कफोर्स मिल जाएगी। तो ये एक चीज जो है वो, अ, हम लोग को इस प्रकार के लेबर फोर्स के थ्रू भी नजर आती है, राइट। इसके अलावा सर्वे जो था ये पहली बार 2017 में लॉन्च किया गया था और 2019 में इसकी पहली रिपोर्ट, एनुअल रिपोर्ट जो है वो हम लोग को देखने को मिली थी। और जून 2017 से लेकर जून 2018 की ये जो रिपोर्ट थी जिसमें रूरल और अर्बन एरियाज दोनों को ही कवर करवाया गया था, ठीक है। तो ये वाली चीज हम लोग को यहां पर देखने को मिली। अब इस सर्वे के अंदर क्या-क्या चीजें पाई गई, तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो गिरा है। अब देखो ये बात गौर फरमाने वाली है, ध्यान देने वाली है कि ये जो सर्वे है ये कब किया गया था, 2018 और जून 2019 के बीच में। इस समय स्थिति थोड़ी ठीक थी, ये लॉकडाउन से पहले की स्थिति बता रहा है, राइट। तो उस समय अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो गिरा था, यानी कि जिन लोगों को नौकरी नहीं मिल रही थी तो उन लोगों को नौकरी मिलना शुरू हो गई थी। और दूसरी चीज में यही लिखा हुआ है कि लेबर फोर्स, अ, लेबर फोर्स जो पार्टिसिपेशन है उसमें बढ़ोतरी हम लोग को देखने को मिली थी। अब देखो ये सब कितने परसेंट है क्या है, तो वो सब आ, अगर आप चाहो तो आप, अ, जो है वो र-, देख सकते हो एक बार, बट सिर्फ देखो, उसको ज्यादा रटने की जरूरत नहीं है। ये मैं अक्सर बोलता हूं अपने स्टूडेंट से, क्योंकि देखो अगर आप मेंस में इस प्रकार के डेटा का यूज करोगे और अगर आप कुछ भी डेटा इधर उधर कर देते हो और अगर जो चेक करने वाला है उसने अगर आपके डेटा को जो है वो गूगल वगैरह करके चेक कर लिया कि आपने जो डेटा लिखा है वो सही है कि नहीं, और बाय चांस अगर आपने थोड़ी बहुत तुक्केबाजी करी है और उसने पकड़ लिया तो आपके रेस्ट ऑफ द आंसर में भी वो फिर आपको जस्टिस नहीं देगा। आपके, आपने भले ही जितना अच्छा आंसर लिखा होगा उसको लगेगा आप तुक्केबाजी कर रहे हो। तो इस चीज पे जरूर गौर फरमाना, कभी भी इस प्रकार के फिगर्स या फिर ऐसी कोई चीज जो कि फैक्चुअल होती है और उसको आप जो है वो मतलब कोशिश कर सकते हो मेंस में उसको अवॉइड करने की, बट आप करते नहीं हो तो उसमें आपके मार्क्स जो है वो फिर दिक्कत में आ सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ये चीज थोड़ी सी समझ के चलना। इसके अलावा आगे की बात करें वर्कर्स पॉपुलेशन रेशियो, इसमें भी बढ़ोतरी हम लोग को देखने को मिली है। वर्कर्स पॉपुलेशन रेशियो का मतलब कि पॉपुलेशन में ज्यादा से ज्यादा वर्कफोर्स जो है वो उसको काम मिल रहा है, वो काम कर रही है। बट देखो यहां पर जो है इसमें ये अनएम्प्लॉयमेंट या एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड वर्कर पॉपुलेशन रेशियो नहीं होता। वर्कर पॉपुलेशन जो रेशियो होता है ये ओवरऑल वर्कर फोर्स है। अब इस वर्क फोर्स के अंदर हो सकता है लोगों को नौकरी मिल चुकी होगी, हो सकता है ना मिली होगी, राइट। तो ये भी एक चीज है इस, इस फोर्स के अंदर, मतलब ये लोग जो हैं ये ऐसे लोग हैं इस पॉपुलेशन के अंदर जो कि काम करने के लायक हैं। अब उनको नौकरी मिली या नहीं मिली वो एक अलग बात आ जाती है, वो दूसरी, अ, कंडीशन में हम लोग को देखने को मिलती है, बट यहां पर नहीं। अगर वर्कर पॉपुलेशन रेशियो आता है तो सिंपल सी बात याद रखनी है कि हमारी कंट्री के अंदर जो वर्कर, जो पॉपुलेशन है ओवरऑल उसमें से वर्कर जो है वो कितने हैं, ठीक है। तो इसका एक रेशियो हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये बताया जा रहा है कि वो भी बड़ा है वर्कर पॉपुलेशन रेशियो। इसके अलावा अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करें, शहरी एरिया में अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो गिरा है। यहां पर बताया गया कि शहरी एरिया में लोगों को जॉब्स वगैरह मिली है और साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि रूरल एरियाज के अंदर भी लोगों को जॉब मिली है। तो ये दोनों ही हम लोग को देखने को मिल रहा है कि, अ, ये गिरा है, इसमें, अ, जो है वो डाउनफॉल हम लोग को देखने को मिला है। 5.3 से लेकर 5% रूरल एरियाज में हुआ है 7.7% हुआ है अर्बन एरियाज में 7.8% से, काफी कम गिरा है, बट हाँ गिरा है, बट ये लॉकडाउन से पहले की स्थिति है, अब लॉकडाउन के बाद तो और स्थिति खराब होनी है, ठीक है। तो ये पुराना डेटा है, बट फिर अभी ये रिलीज हुआ है, बट उसकी भी जानकारी आपको एक जनरल होनी चाहिए। इसमें एक अच्छी बात ये देखो, ये देखने को मिल रही है फीमेल पार्टिसिपेशन रेट भी इंप्रूव हुआ है। अब आप इसको कैसे यूज कर सकते हो अपने मेंस में, आप इस, इस चीज को, जैसे वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड कोई टॉपिक आता है या महिलाओं से रिलेटेड कोई टॉपिक आता है, तो आप इसको उपयोग करोगे और उसमें लिख दोगे कि ये किस सर्वे में आया था, ये हम लोग को पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे में देखने को मिला था, ठीक है। तो ये इस प्रकार से अगर आप लिखोगे तो आपका आंसर भी अच्छा होगा। और इसमें देखो आपने कोई भी डेटा का उपयोग नहीं किया, बट आपने जो एग्जैक्ट चीज है वो बता दी, तो यही चीज जो है वो आपको करनी है। ये शॉर्टकट्स होते हैं, इसमें ये सब फालतू चीजें रटने में क्या होता है, आपका टाइम वेस्ट होगा और आपकी जो रटने वाली जो मेमोरी होगी वो फालतू में ऑक्यूपाई होगी, जिसकी आपको जरूरत नहीं। आप सिर्फ इसमें इंप्रूव भी लिखोगे या रिड्यूस भी लिखोगे तो भी चलेगा। इसलिए मैंने ब्लू कलर से आपको ये चीजें मार्क करके अलग बता के रखी हुई है, ठीक है। और ये इसका हिंदी में पूरा ट्रांसलेशन भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, जो मैंने भी आपको एक्सप्लेन किया। अब इसमें ये डेफिनेशन लिखी हुई है, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या होता है, वर्कर पॉपुलेशन रेशियो और, अ, अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या होती है, एम्प्लॉयड लोग जो है वो क्या कौन होते हैं। तो ये इसमें ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये आप चाहो तो ये re-, अ, डेफिनेशन है सिंपल सी, जो मैंने भी आपको पढ़ाते पढ़ाते एक्सप्लेन कर दी थी, तो इसको आप चाहो तो देख सकते हो वीडियो को पॉज करके, राइट। अब आगे की बात करें, इसके अलावा यहां पर यह भी बताया गया कि मंथली डेटा जो है ये centre for monitoring Indian economy का, अब ये दूसरी बात हो रही है, ये लेबर फोर्स, ये, अ, पीरियोडिक लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन की बात नहीं हो रही है, उस सर्वे की बात नहीं हो रही है। इसमें centre for monitoring Indian economy, इसकी एक मंथली डेटा की रिपोर्ट में पाया गया है कि इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ेगा। अभी मैं आपको बता रहा था ना कि लॉकडाउन के समय पे हालत खराब होने वाली है, अ, बहुत ही दिक्कत होने वाली है। ये जो डेटा हमने देखा ये पुराना डेटा था, तो ये नया डेटा भी आप देख लो, इस डेटा में भी बताया गया है centre for monitoring Indian economy के द्वारा, इनके मंथली डेटा में ये पाया गया है कि बहुत बढ़ने वाला है इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रेट, लोगों की नौकरियां जाने वाली, और एक दो रिपोर्ट्स तो ऐसी भयानक आई हैं कि करोड़ों में लोगों की नौकरी जो है वो चली गई है। तो ये तो बड़ी दिक्कत वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और मैंने, मैंने जो है वो परसों ही एक संदीप माहेश्वरी जी का वीडियो देखा था, आपको पता होगा शायद संदीप माहेश्वरी जी के बार-, बारे में, वो मोटिवेशनल स्पीकर है। तो उन्होंने कोरोना से डरो ऐसा करके कुछ, अ, टाइटल था, ऐसा कुछ कोरोना से डरे हो क्या, ऐसा इस टाइप का कुछ टाइटल था उसका। उसमें उन्होंने एक बहुत पते की बात बोली कि इंडिया के अंदर बहुत बुरी स्थिति आने वाली है, अनएम्प्लॉयमेंट की, लोगों की जॉब जाने वाली है। ये चीज है डरने वाली, ना कि कोरोना। हालांकि कोरोना से भी डरना चाहिए, ऐसा नहीं है कि कोरोना से डरना नहीं चाहिए, आप अपना, अ, प्रोटेक्शन जो है वो रखो अपने पास, मास्क वगैरह लगा के रखो, डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करो, राइट। बट आप तो, आपको तो चिंता करने की बात नहीं है, आप तो civil services की तैयारी कर रहे हो, आपको वैसे भी नॉर्मल डेज में आप घर से बाहर नहीं निकलते होगे। अगर जो सीरियस एस्पिरेंट होगा, जो सीरियस एस्पिरेंट नहीं है वो तो फिर रोज शाम में मस्ती करने के लिए बाहर जाता होगा, क्योंकि ये एग्जाम जो है वो सिर्फ यही डिमांड करता है कि आप एक साल तक चिपक जाओ बस अपने रूम के अंदर, अपने घर से बाहर मत निकलो। आप किसी भी टॉपर से मिलोगे ना, तो वो यही बोलेगा कि मैंने एक साल तक अपने आप को लॉक कर लिया था। अब देखो, आप अपने संडे वगैरह को आप आधे दिन कर सकते हो काम, बट आप रोज जो है घूम रहे हो फिर रहे हो तो वो फिर इस एग्जाम की डिमांड नहीं है। और रेगुलर होना जरूरी है। अब देख, मैं देखता हूँ ना काफी सारे बच्चे जो है वो जो पहले जो है कमेंट्स वगैरह किया करते थे वो आजकल कर नहीं रहे, तो मैं समझ गया कि वो रेगुलर बच्चे नहीं है। अगर आप रेगुलर हो, अगर आप सीरियस हो इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आप रेगुलरली जो है वो अपने रूटीन को फॉलो अप करोगे। जैसे कि मैं आप लोग को रोज वीडियो प्रोवाइड कराता हूँ, काफी सारे बच्चे नहीं देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एग्जाम हम लोग को देखने को मिलता है कि एग्जाम जो है उसमें बैठते दस, मतलब दस लाख लोग फॉर्म भरते हैं, पांच लाख लोग बैठते हैं, और फिर उसके बाद सिलेक्शन जो होता है फाइनल सिलेक्शन हजार लोगों का होता है, और ias की रैंक भी मुश्किल से सौ डेढ़ सौ लोगों की हम लोग को देखने को मिलती है, उससे ज्यादा कि कहां मैक्सिमम वन एट्टी है ना। तो वही चीज है कि अब इतने सारे लोगों में फालतू लोग भी बहुत ज्यादा होंगे, और इस एग्जाम में अगर आपको इस एग्जाम को क्लियर करना है तो you should be regular, regular होना ही पड़ेगा, कुछ भी कर लो आप अगर क्लियर करना है तो, वरना फिर आपकी मर्जी। चलो आप सॉरी आपका थोड़ा ज्यादा समय बर्बाद कर दिए सब बताने में। कभी-कभी मन करता है कि आप लोग को इस प्रकार की चीजें बता दे रहा हूं कि एक ही तो मोड है, मीडियम है आपसे बात करने का। अब चलिए अब आगे की बात करेंगे, नेक्स्ट news की बात करेंगे। इंडिया ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल समिट की बात हो रही है। आप देख सकते हैं हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, और ये प्राइम मिनिस्टर ऑस्ट्रेलिया के यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो प्राइम मिनिस्टर जो है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के, उन, उनकी पहली वर्चुअल बायलैटरल समिट अभी रिसेंटली कंडक्ट हुई थी, जहां पर नौ एग्रीमेंट हुए थे। यहां पर दो एग्रीमेंट जो है वो आपके काम के हैं, और जिनमें से सबसे ज्यादा काम का एग्रीमेंट है वो mutual logistics support agreement MLSA, और जो दूसरा है वो कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हम लोग को देखने को मिलता है। तो दोनों की हम लोग थोड़ी बात करेंगे और नौ एग्रीमेंट्स और भी कौन से कौन से हुए हैं उस पर भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ये देखो guys, mutual logistics support agreement, logistics support नाम से ही समझ में आ रहा है कि डिफेंस की यहां पर बात हो रही है। तो डिफेंस कॉपरेशन को लेकर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है। इसमें दोनों कंट्री एक दूसरे के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज को बढ़ा देंगी, दोनों कंट्री एक दूसरे के साथ मिलकर जॉइंटली मिलिट्री एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करेंगी, काफी सारी एक्टिविटीज में एंगेज होंगी, जैसे कि दोनों कंट्री जो सिक्योरिटी चैलेंजेस फेस कर रही हैं उसको कैसे एड्रेस किया जाए उस पर विचार किया जाएगा। दोनों कंट्री के बीच में जो मिलिट्रीज जो है गाइस वो एक दूसरे की कंट्री के बेसिस का उपयोग करेंगी, बेसिस यानी कि मिलिट्री बेस जो होता है ना, तो वो दोनों कंट्री एक दूसरे कंट्री की मिलिट्री का बेस जो है, मिलिट्री बेस, उसका उपयोग करेंगी। ह्यूमैनिटेरियन और डिजास्टर रिलीफ कॉपरेशन करेंगी, यानी कि एक दूसरे की मदद करेंगे किसी प्रकार का डिजास्टर होता है या कोई भी इशू वगैरह होता है तो, राइट। इसके अलावा पोर्ट एक्सरसाइजेस हम लोग को देखने को मिलेंगी, पैसेज एक्सरसाइजेस वगैरह दोनों कंट्रीज के बीच में देखने को मिलेगा। तो कुल मिलाकर एक अच्छा एग्रीमेंट यहां पर हुआ है। इस, ये एग्रीमेंट ये कहता है कि दोनों कंट्री की मिलिट्री एक दूसरे के साथ अपनी वेरियस चीजों को शेयर करेंगी, जो स्ट्रेटेजिक चीजें होती हैं उसको एक दूसरे के साथ शेयर करेंगी और एक दूसरे के साथ मिलकर जो है वो जितने भी जो कॉमन इश्यूज हैं दोनों कंट्री के बीच में उसको टैकल करने का काम किया जाएगा। तो ये एक म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट हम लोग को इस प्रकार का देखने को मिलता है। और इंडिया जो है वो ऑलरेडी यूएसए, फ्रांस, सिंगापुर और साउथ कोरिया के साथ इंडिया ने इस प्रकार का mutual logistic support agreement type का ऑलरेडी एग्रीमेंट कर चुकी है इंडिया। और यूएसए के साथ जो एग्रीमेंट किया था वो logistics exchange memorandum of agreement किया था, लिमाओ किया था। इसको मैंने आप लोग को पढ़ाया भी था, आपको याद आ रहा होगा तो, जो मुझे काफी समय से फॉलो अप कर रहे हैं। उस समय यूएसए और इंडिया के बीच में टू प्लस टू डायलॉग चल रहा था और उसी के बीच का ये कुछ एग्रीमेंट हम लोग को यहाँ पर देखने को मिला जब मैंने आपको इसके बारे में पढ़ाया था। अब मुझे जहाँ तक ये याद आ रहा है, बट बाकी के लिए अभी तो आप ये याद रखो कि USA, France, Singapore, South Korea के साथ ऑलरेडी इस प्रकार का मिलिट्री की जो हम लोग को देखने को मिलती है एक्सरसाइज वगैरह और जो एक्सचेंज जो हम लोग को देखने को मिलता है मिलिट्री इंटर इंटरोपेरेबिलिटी, इसका मतलब ये होता है कि दोनों कंट्री एक दूसरे की मिलिट्री के वेरियस चीजों को जो है वो शेयर करेंगे, जैसे कि मिलिट्री बेस हो गया, एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे। तो ये चीज हम लोग को यहाँ पर इस प्रकार की देखने को मिलती है, ठीक है। अब ये वाली बात हो गई, इसका ये हिंदी में ट्रांसलेशन यहाँ पर है। अब दूसरा जो एग्रीमेंट है कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। अब ये दोनों क्या करेंगे, एक दूसरों के दूसरों के साथ जो बैठक होती है इन दोनों की मिनिस्टेरियल लेवल पर जो मीटिंग्स होती हैं, जो बैठक होती हैं, उसको और ज्यादा अपग्रेड करेंगे और बेहतर बेहतर करेंगे। जो इन दोनों कंट्रीज के बीच में, इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में टू प्लस टू डायलॉग होती है जो ऑलरेडी है 2009 में बायलैटरल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हम लोग को देखने को मिली थी, तो इसको और भी बेहतर बनाया जा रहा है, इसको अपग्रेड किया जा रहा है। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और इंडिया जो है वो क्वाड कंट्री के साथ ऑलरेडी इसकी two plus two ministerial level dialogues हम लोग को देखने को मिलते ही हैं। क्वाड कंट्रीज यानी कि चार कंट्रीज हम लोग को देखने को मिलती है, यूएसए, इंडिया, जापान और यूएसए, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ये चार कंट्रीज हम लोग को देखने को मिलती हैं। और इंडिया ने ऑलरेडी सीएसपी जो है वो यूके के साथ, इंडोनेशिया, वियतनाम, यूएई के साथ साइन किया हुआ है। अब ये सीएसपी क्या है, मैंने भी आपको एक्सप्लेन किया कि दोनों कंट्रीज एक दूसरे के साथ मिनिस्टेरियल लेवल पर डायलॉग शेयर करती हैं, वेरियस इश्यूज जो होते हैं उसके बारे में बातचीत की जाती है। और ऑस्ट्रेलिया जो है उसका सीएसपी चाइना, इंडोनेशिया और सिंगापुर के साथ हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये एक बेसिक चीज, बेसिक आइडिया दोनों कंट्रीज के बीच में क्या हुआ उसकी एक जानकारी आपको होनी चाहिए। ये बेसिकली मेंस वगैरह में इंडिया ऑस्ट्रेलिया रिलेशंस की जब बात होती है तो आप उसमें ये सब चीजें मेंशन करेंगे, राइट। इसके अलावा प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से कौन से एग्रीमेंट हुए, तो ये दो एग्रीमेंट तो आप लोग को पता लग ही चुका है। इसके अलावा और जो दूसरे एग्रीमेंट की बात करें तो मैरीटाइम कॉपरेशन को लेकर एक एग्रीमेंट हम लोग को देखने को मिला है, यानी कि जो समुद्री सहयोग को लेकर, क्योंकि दोनों ऑब्वियसली बात है कि इसमें देखो, इसमें एक और चीज ध्यान देने वाली है। अब थोड़ी सी हम लोग इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करें तो आपको पता होगा इसकी ऑस्ट्रेलिया भी जो है वो चाइना को पसंद नहीं करती। कई कबार चाइना क्या करती है, अगर आप ऑस्ट्रेलिया के मैप को देखोगे और चाइना को देखोगे तो ऊपर से ऑस्ट्रेलिया चाइना जो है वो कई बार अपने जो शिप्स वगैरह जो होते हैं ना, इनके मिलिट्री शिप्स वगैरह जो होते हैं, जो वेसल्स वगैरह होते हैं, उसको ऑस्ट्रेलिया के पास लेकर आकर वापस गोल घुमा देती है। अब इस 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 चाइना की इस हरकत से भी ऑस्ट्रेलिया बड़ी परेशान है। कभी कभी बीच में आप news देखते हुए कि ऑस्ट्रेलिया की एक सबमरीन जो है वो, सॉरी चाइना की एक सबमरीन जो है वो ऑस्ट्रेलिया के पास आई और फिर वो चली गई ऑस्ट्रेलिया के बिल्कुल पास से। तो ऐसी जानबूझ के चाइना जो है वो हरकत करता है ऑस्ट्रेलिया को डराने के लिए इस प्रकार की, राइट। तो उसको लेकर भी ये परेशान है। और ऑलरेडी जो चाइना का one belt one road initiative जो हम लोग को देखने को मिलता है, तो उसको लेकर भी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जो है ये भी, इनके भी डायलॉग्स हम लोग को देखने को मिलते रहते हैं। बट अभी इस मीटिंग के अंदर चाइना को लेकर इस प्रकार के कोई डायलॉग की बात नहीं की गई, किसी प्रकार की बातचीत चाइना को लेकर नहीं हुई इस मीटिंग के अंदर। बट फिर भी इनडायरेक्टली काफी कुछ चीजें ऐसी हुई हैं जो कि चाइना के अगेंस्ट की जा सकती हैं। एक तो मैरीटाइम कॉपरेशन की अगर हम लोग बात करें, समुद्री सहयोग की, तो ये हुआ है। दोनों कंट्री इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट भी साइन किया है दोनों कंट्रियों ने मिलकर, राइट। ये वाली चीज भी हम लोग को देखने को मिल रही है। अभी देखो इसको पता है, ये कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट है। यहां पर आप थोड़ा सा इसको वो कर लेना, ये, ये वाली चीज, क्योंकि ये एक साथ जो है वो हो गई, अलग अलग हो गई, दूसरे उसमें चली गई, ठीक है। तो इसको एक बार ठीक, वो कर लेना सही। इसके अलावा दोनों कंट्री ने रिसर्च को लेकर भी रिसर्च फंड बनाने की बात की जा रही है। अब किस चीज को लेकर रिसर्च, तो आज की डेट में किस चीज को लेकर रिसर्च होनी चाहिए, ऑब्वियस सी बात है कोरोना वायरस जैसी चीजों को लेकर रिसर्च होनी चाहिए, तो उस पर भी थोड़ी चर्चा की गई। इसके अलावा साइबर सिक्योरिटी को लेकर भी इन्होंने एक एग्रीमेंट किया हुआ है, एग्रीकल्चर को लेकर भी एक एग्रीमेंट है, एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज को लेकर, माइनिंग को लेकर एक एग्रीमेंट हम लोग को एमओयू देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये इस एग्रीमेंट के बारे में आपको एक जनरल जानकारी होनी चाहिए। बाकी वो जो दो एग्रीमेंट मैंने सीएसपी आपको बता पढ़ाया और ये जो हम लोगों ने बात करी म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट, तो इसको एक बार बस आप लोग को अच्छे से थोड़ा सा देखना था, ठीक है। अब ये वाली बात हो गई इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में। अब बात करेंगे ग्लोबल वैक्सीन समिट के बारे में। ये ग्लोबल वैक्सीन समिट जो है वो यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा होस्ट की गई है अभी रिसेंटली, जहां पर 50 से ज्यादा कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया था। और ना ही सिर्फ 50 से ज्यादा कंट्रीज, बल्कि यहां पर बिजनेस लीडर्स भी थे, यूनाइटेड नेशन की एजेंसीज भी थी, सिविल सोसाइटी, गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स वगैरह और हेड ऑफ स्टेट्स प्रेसिडेंट वगैरह और, अ, काफी सारे जो कंट्री के लीडर्स वगैरह जो थे उन्होंने भी यहां पर पार्टिसिपेट किया था। तो ये ग्लोबल वैक्सीन समिट के अंदर हम लोग को ये देखने को मिला। अब इसमें क्या हुआ गाइस, ग्लोबल, देखो ग्लोबल वैक्सीन समिट आपको समझ में आ ही रहा है कि ये वैक्सीन से रिलेटेड ये समिट है और आज की डेट में वैक्सीन की हम लोग को सख्त आवश्यकता है। किस वैक्सीन की बताने की जरूरत नहीं, कोरोना वायरस वैक्सीन की आप जानते ही हो, राइट। और इसके अलावा और भी दूसरी जो डिजीज वगैरह जो होती है तो उसको लेकर ये समिट वगैरह समय समय पर होती रहती है, बेसिकली वैक्सीन को बढ़ावा देने के लिए, राइट, कि वैक्सीन जो है वो, अ, ग्लो-, मतलब, अ, ब-, बनाई जाए और वो वैक्सीन सभी के लिए एक्सेसिबल हो। और उसको लेकर एक गावी हम लोग को देखने को मिली थी। अब गावी क्या है उसके बारे में मैं आपको पढ़ाऊंगा। बाकी यहां पर ग्लोबल वैक्सीन समिट के अंदर हम लोग को देखने को मिला था कि गावी के अंदर जो फंडिंग है वो बढ़ा दी गई है, सात billion pound, seven billion pound जो है वो ऑलमोस्ट गावी के लिए रेज किया गया है। ये एक इंटरनेशनल वैक्सीन अलायंस है, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे क्योंकि ये गावी जो है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, राइट। इसके अलावा इंडिया ने गावी के लिए 15 मिलियन यूएस डॉलर जो है वो देने की बात करी है, यानी कि इस फंड में ऐड करने की बात करी है। अब गावी क्या है, तो गावी को 2000 में बनाया गया था, सन 2000 में। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ग्लोबल वैक्सीन अलायंस ये हम लोग को देखने को मिलता है। पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर जो होते हैं गाइस, ये एक साथ मिलकर किसके ऊपर काम करते हैं कि वैक्सीन जो है उसका इक्वल एक्सेस, जितनी भी नई वैक्सीन आ रही है उसका इक्वल एक्सेस पूरी दुनिया भर में सभी लोगों को मिल सके। और स्पेशली यहां पर पुअर कंट्री को टारगेट किया जाता है और पुअर कंट्री के अंदर स्पेशली टारगेट किया जाता है बच्चों को। जो बच्चे पुअर कंट्रीज में रह रहे हैं उनको वैक्सीन जो है वो उन तक पहुंचाई जा सके, वैक्सीन उनके लिए अवेलेबल हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पुअर कंट्री जो है उसको जो वैक्सीन बन चुकी है वो, वो एक्सेस ना कर पाए, उसको मिल ना पाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। वैक्सीन सभी को मिलनी चाहिए क्योंकि हेल्थ का मामला है, हेल्थ कंसर्न ये हम लोग को देखने को मिलती है। और गावी के मेंबर कौन से कौन से, this is very important. Gavi के मेंबर डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज दोनों ही है। अब यहाँ पर डोनर कंट्रीज है, इसको आप डेवलप कंट्रीज भी बोल सकते हो, बट डोनर बोलोगे तो अच्छा है क्योंकि ये डेवलप कंट्री ही डेवलपिंग कंट्री को जो है वो वेरियस डोनेशन वगैरह देती है वैक्सीन वगैरह के मामले में, राइट। इसके अलावा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका होना तो स्वाभाविक सी बात है, हेल्थ सेक्टर की बात हो रही है। यूनिसेफ, यूनिसेफ का भी होना स्वाभाविक सी बात है क्योंकि बच्चों की मदद करने की बात की जा रही है। इसके अलावा वर्ल्ड bank यहाँ पर होती है और वैक्सीन इंडस्ट्रीज होती है डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज दोनों की। इसके अलावा रिसर्च और टेक्निकल एजेंसीज होती हैं, सिविल सोसाइटीज होती हैं, Bill and Melinda Gates Foundation भी इसके अंदर हम लोग को इसका मेंबर देखने को मिलता है गावी का, राइट। और भी दूसरे प्राइवेट, अ, फिलेंथ्रोपिस्ट जो हम लोग को देखने को मिलते हैं तो वो भी यहाँ पर मौजूद रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर जो है वो गावी से रिलेटेड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है गावी, इसको अच्छे से बस देखिएगा आप, और जितनी चीज मैंने आपको बताई है उससे ज्यादा आप लोगों को कुछ और पढ़ने की इससे रिलेटेड जरूरत नहीं है, ठीक है। प्रीलिम्स में ज्यादा से ज्यादा इसी से रिलेटेड चीजें पूछी जाएंगी, इस स्लाइड से रिलेटेड, ठीक है। तो ये चीज हमने देखी और गावी के अंदर जो है वो पैसे रेस ऑलरेडी कर दिए गए हैं, अभी हम लोग को ग्लोबल वैक्सीन समिट में ये देखने को मिला। इसके अलावा आप बात करेंगे तुलिप, तुलिप के बारे में, T U L I P, ये एक अर्बन लर्निंग इंटर्नशिप प्रोग्राम है। नाम से ही समझ में आ रहा है क्या है, इंटर्नशिप प्रोग्राम। इंटर्नशिप किसको दी जाती है, जैसे कि आप ग्रेजुएट जब हुए थे तो उस समय आपने कंपनी वगैरह में काम किया होगा, आपको पता होगा, राइट। तो इंटर्नशिप करी होगी आपने वेरियस कंपनीज वगैरह में। तो ये उसी प्रकार की इंटर्नशिप है हमारी कंट्री के अंदर जो फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं उनको मौका दिया जा रहा है, उनको अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि वो अर्बन सेक्टर में एक्सपीरियंस जो है वो हासिल कर सके, अर्बन सेक्टर में काम करने का। इसके टू फोल्ड ऑब्जेक्टिव्स हम लोग को ये देखने को मिलते हैं कि अर्बन सेक्टर के पास एक तो फ्रेश आइडियाज आ जाएंगे कि वेरियस जो सॉल्यूशंस वगैरह जो होते हैं, प्रॉब्लम्स वगैरह जो होती हैं वेरियस अर्बन सेक्टर से रिलेटेड, जो अर्बन चैलेंजेस जो होते हैं, तो उससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करने के लिए फ्रेश आइडियाज का इन्फ्यूजन होगा, क्योंकि इंटर्न जो आएंगे वो फ्रेश आइडिया लेकर आएंगे, राइट। और इंटर्न का क्या फायदा होगा, इंटर्न को एक्सपीरियंस मिलेगा यहां पर काम करने का, अर्बन सेक्टर के अंदर काम करने का, राइट। तो ये एक बड़ी बेहतरीन चीज, बेहतरीन प्रोग्राम हम लोग को अभी रिसेंटली देखने को मिल रहा है, राइट। अर्बन प्लानिंग की field, transport engineering, environment, municipal finance, तो ऐसी फील्ड के अंदर जो टैलेंट जो होगा, जो नए फ्रेश आइडियाज जो होंगे वो इन्फ्यूज होंगे और जो इंटर्न्स जो होंगे उनको मौका मिलेगा अर्बन सेक्टर में काम करने का। तो उसको लेकर ये ट्यूलिप नाम का एक प्रोग्राम हम लोग को देखने को मिला। तो ये बेसिक जानकारी इस प्रोग्राम से रिलेटेड आपको होनी चाहिए। इसमें, इसमें बस एक चीज याद रखना आपकी, एमएचआरडी और All India Council for Technical Education, इनका एक गोल था कि 2025 तक 1 करोड़ सक्सेसफुल इंटर्नशिप्स जो है वो करवानी है। तो उसको भी ये जो है वो, ये जो हम लोग को ट्यूलिप प्रोग्राम देखने को मिल रहा है वो इनके ऑब्जेक्टिव को भी इस प्रकार से फुलफिल करेगा, ठीक है। तो ये भी चीज आपको याद रखनी है। अभी देखिए इसमें 2025 नहीं लिख पाया, जो थोड़ा सा दिक्कत हो गई है, इसको मैं आपके जब आपको PDF मिलेगी इसकी तो उसमें मैं करेक्शन करके आपको दे दूंगा, don't worry about it, ठीक है।
तो ये एक चीज थी जिसको आप लोग को बस थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। इसकी 2025 तक एमएचआरडी और All India Council for Technical Education के जो गोल्स हैं कि उनको 2025 तक 1 करोड़ सक्सेसफुल इंटर्नशिप जो है वो करवानी है, तो वो ट्यूलिप प्रोग्राम के थ्रू भी हासिल हो सकेगी, फुलफिल हो सकेगी, ठीक है। तो ये एक चीज थी। और अब पेपर 2 से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper 3। तो देखिए गाइस, यहां पर बात हो रही है फुसैरियम विल्ट टी आर फोर के बारे में। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि टी आर फोर अभी news में है या फिर, अ, फु-, फुसैरियम विल्ट अभी news में थी, क्या है ये? तो सिंपली आपको पता होना चाहिए कि केलों को एक बीमारी लगी है और इस बीमारी का नाम जो है वो ये है। हमारी कंट्री के अंदर और ऑल ओवर द वर्ल्ड जो केले जो है गाइस, केले का जो प्लांटेशन है, बनाना प्लांटेशन, उसमें तबाही मच गई है इस बीमारी के कारण। काफी खतरनाक, काफी खराब बीमारी है जो कि बहुत तेजी से केलों में फैल रही है। तो देखो अभी कोरोना वायरस इस प्रकार चल रहा है, ह्यूमंस को परेशान कर रहा है, वैसे ही जो प्लांट्स वगैरह हैं उनमें भी इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है। अभी टिड्डी अटैक भी आपने देखा होगा, हम लोगों ने पढ़ा भी था उसके बारे में, याद है आपको, याद आ रहा होगा थोड़ा सा, हमने कुछ समय पहले ही डिस्कस किया था उसके बारे में, राइट। तो आप समझ सकते हो कि पूरे दुनिया भर में आतंक मचा हुआ है। जैसे कि मैक्सिको में एक साइक्लोन आया, इंडिया के अंदर दो-दो साइक्लोन इसी बीच हम लोग को देखने को मिल गए, और भी काफी गंभीर चीजें जो है वो होती जा रही है। और, और इंसान तो इंसानियत के नाम पे धब्बा बनता जा रहा है, जिस प्रकार से वो एलिफेंट का जो केस हमने देखा, मदर एलिफेंट का। इसके अलावा अभी, अभी मैं, अभी वो news जो है वो अभी आई तो नहीं है, बट मैंने अभी कुछ समय पहले ही एक वीडियो वगैरह देखा था, किसी ने मुझे बताया था कि गाय तक के, के माउथ में जो है वो एक ब्लास्ट कर दिया किसी ने, एक बॉम्ब वगैरह। तो बड़ी इंसानियत के नाम पर इंसान जो है वो धब्बा बनता जा रहा है और इस प्रकार की प्रॉब्लम जो है वो फेस कर रहा है। तो ऐसा लगने लगा है कि कोरोना वायरस वाकई में इंसान को खत्म करने ही आया है, और इंसान की अगर यही प्रवृत्ति बनी रही तो नेचर उसको जरूर निपटा देगी, ये तो पक्का है। ठीक है, चलो अब हम अब इस पे बात करते हैं, इस टॉपिक पे, फुसारियम विल्ट टी आर फोर। ये इंडिया के अंदर भी ये बीमारी इस प्रकार की केलों में देखने को मिल रही है। बिहार और उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा ये बीमारी बताई जा रही है अभी एट प्रेजेंट। टीआर का फुल फॉर्म है ट्रॉपिकल रेस, टी आर फोर। ये बीमारी सबसे पहले आइडेंटिफाई की गई थी ताइवान के अंदर। इसका कोई इलाज वगैरह नहीं है इस बीमारी का। और एफ ए ओ जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, तो मेरा आपसे भी एक क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखकर बताइए, एफ ए ओ बॉडी जो है वो किसके अंडर आती है। इसके अलावा ये इसने बोला है एफ ए ओ ने कि टी आर फोर जो प्लांट्स में जो डिजीज होती है, जो बीमारियां जो प्लांट्स वगैरह में हम लोग को देखने को मिलती है, पौधों में देखने को मिलती है, उनमें से सबसे खतरनाक में से एक बीमारी ये टी आर फोर बताई जाती है, या फिर आप फुसारियम विल्ट टी आर फोर इसको कह सकते हो, ये बताई जाती है। ठीक है, तो ये चीज यहां पर बताई गई है। और ज्यादातर जो केले इन्फेक्ट हुए हैं जो कि सबसे ज्यादा बिकते हैं वो है ग्रैंड नैन। अब देखो क्वेश्चन ये भी बन सकता है, ग्रैंड नैन अभी नी-, रिसेंटली news में था, क्या है ये? तो याद रखिएगा केले की एक वैरायटी है जो कि सबसे ज्यादा बिकती है। इसका साइंटिफिक नेम है मूसा एक्यूमिनिटा मिंटा। और साइंटिस्ट ने रिकमेंड किया है कुछ बायोसिक्योरिटी मेजर्स जैसे कि प्लांट क्वारंटीन। अब देखो यहां पर ह्यूमन क्वारंटीन अभी चल ही रहा था, प्लांट क्वारंटीन भी हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो बोल, बोला जा रहा है कि इस डिजीज से बचना है तो क्वारंटीन होना जरूरी है, क्योंकि फैलने वाली बीमारी है ये, एक ही साथ पूरे खेत को निपटा देती है बीमारी, तो बड़ी दिक्कत होती है, राइट। इसके अलावा बायो प्राइमिंग, अब ये क्वेश्चन ये बन सकता है बायो प्राइमिंग क्या है, तो याद रखना गाइस कि एक ऐसी टेक्निक जो कि अभी न्यू टेक्निक है सीड्स को ट्रीट करने की, that is called bio priming. जो बीज वगैरह जो होती है ना उसको ट्रीट करने की, बीज उपचार की एक नई तकनीक ही हम लोग को देखने को मिल रही है, बायो प्राइमिंग, ठीक है। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। इससे कहा जाता है कि साइंटिस्ट ने कि इस डिजीज का स्प्रेड जो है वो थोड़ा रुक जाएगा, स्लो हो जाएगा और उससे प्लांट्स वगैरह को बचाया जा सकता है। और इंडिया के अंदर मैंने आपको बताया बिहार और उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा ये बीमारी का इन्फेक्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है, ठीक है। और इंडिया जो है वो वर्ल्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है बनाना का, सबसे ज्यादा जो केले हैं वो इंडिया के अंदर प्रोड्यूस होते हैं पूरे दुनिया भर में, राइट। तो ये चीज यहाँ पर बताई गई है। तो और अभी केलों में ये बीमारी हो रही है तो उसमें इनकम वगैरह भी इफेक्ट होंगी, ऑब्वियस ही बात है। फार्मर्स वगैरह को भी लॉस हम लोग को देखने को मिलेगा और साथ ही साथ बनाना के प्राइसेस बढ़ जाएंगे। बनाना के कैसे प्राइस बढ़ेंगे तो सिंपल सा लॉजिक है डिमांड सप्लाई का, कि अभी बनाना खराब हो रहा है, उनको बीमारी लग रही है तो उसका सप्लाई जो है वो कम हो जाएगा, सप्लाई कम हुआ, डिमांड ज्यादा हुई तो ऑब्वियस सी बात है कि प्राइस तो बढ़ना ही बढ़ना है, ठीक है, सिंपल सी चीज। इसके अलावा अभी इवन अभी भी हम लोग को देखने को मिल रहा है कि पूरी दुनिया भर में 26 बिलियन यूएस डॉलर का नुकसान जो है वो ऑलरेडी हो चुका है पूरे दुनिया भर में बनाना के ट्रेड में। ICAR Indian Council of Agriculture Research ने कहा है कि अगर, अ, जो फार्मर्स हैं उनको अगर अपने खेतों को बचाना है इस बीमारी से तो वो कुछ समय तक जिन भी किसानों के जो खेत हैं वहां पर ये बीमारी आ चुकी है तो वो अपने खेतों को साफ कर दें, राइट, यानी कि उनको अपने खेतों को छोड़ना पड़ेगा, उस खेतों को खत्म करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया तो वो बीमारी बढ़ती जाएगी। और एक ऑप्शन ये भी दिया है कि बनाना की जगह वो राइस, चावल वगैरह जो है वो उगाएं या फिर दूसरी चीजें उगाएं अपने खेतों में, कुछ समय तक बनाना को ना उगाएं, राइट, या फिर ऐसी चीज ना उगाएं जिसमें फु-, फुसैरियम विल्ट जो है वो हम लोग को देखने को मिलती है, जिससे वो इन्फेक्ट हो जाता है। क्योंकि ये फुसैरियम विल्ट जो है गाइस ये बनाना को तो इन्फेक्ट करती है, इसके अलावा इसकी जो पेरेंट जो है फुसैरियम ऑक्सीस्पोरम, तो इसके कारण ये फु-, फुसैरियम विल्ट होती है। और ये फुसैरियम ऑक्सीपोरम स्पोरम जो हम लोग को देखने को मिलता है, ये टमाटर हो गया, टोबैको हो गया, लेग्यूम्स दाल वगैरह जो हो गई, और कुकुरबिट हो गया, स्वीट पोटैटो, बनाना वगैरह, तो ऐसे जो फ्रूट्स और वेजीज जो होती हैं उसको ये इन्फेक्ट करता है ये, ठीक है, ये डिजीज। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो इसलिए कहा गया है साइंटिस्ट ने कि इसके अलावा आप दूसरी चीजों को उगाओ जिसमें ये डिजीज ना लगे, इससे चेन तोड़ी जा सकती है, जैसे कि कोरोना वायरस की चेन तोड़ी जा सकती है घर में रहकर, बट फिर भी लोग बाग मान नहीं रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं, राइट, इन्फेक्ट हो रहे हैं, तो आप कुछ नहीं कर सकते, आप क्या कर सकते हैं, प्रोटेक्टिव मेजर नहीं ले, ले रहे, मास्क नहीं पहन रहे, कुछ नहीं कर सकते ना। तो यहां पर भी एक जो है वो प्रोटेक्टिव मेजर लेने की यहां पर बात की गई है। तो ये चीज यहां पर हम लोग को इसकी देखने को मिली, राइट। हमने बात करी किसकी, अभी इस प्लांट की डिजीज के बारे में, बनाना को जो हुई। अब हम बात करेंगे रशिया के बारे में। रशिया के अंदर गाइस तेल फैल गया है, राइट, ऑयल स्पिल हम लोग को रशिया में देखने को मिला है, रशिया में साइबेरिया में। अब देखिए मैं आपसे अभी से पहले आप लोग को अलर्ट कर देता हूं कि अब से हम लोग इसको ऑयल स्पिल नहीं बोलेंगे, डीजल फ्यूल स्पिल बोलेंगे। इससे क्या रहेगा, आपका आंसर अच्छा दिखेगा अगर आप अपना आंसर लिखोगे इस प्रकार से तो, क्योंकि ऑयल स्पिल और डीजल स्पिल, मतलब ऑयल स्पिल कोई लिखेगा और आप डीजल स्पिल लिखोगे तो आपका आंसर काफी अच्छा लगेगा, क्योंकि एग्जैक्टली यहां पर डीजल फैला है, ठीक है। तो आप एग्जैक्ट टर्म का उपयोग करो, तो मैंने इसलिए यहां पर थोड़ा सा आपको एक, अ, आपके आंसर को अच्छा बनाने के लिए थोड़ा सा इसमें चेंज कर दिया है, ठीक है। तो डीजल स्पिल, अ, फ्यूल स्पिल जो है वो आप मेंशन करेंगे। यहां पर बताया जा रहा है कि 20,000 टन के आसपास यहाँ पर फ्यूल लीक हुआ है एक पावर प्लांट से, और ये एक रशिया के अंदर नदी है, वहाँ पर जो है वो हम लोग को देखने को मिल रहा है। अंबार, अंबरनिया नदी हम लोग को जो रशिया में देखने को मिलती है वहाँ पर है ये। तो देखो ये नदी का नाम भी आपसे पूछा जा सकता है कि ये नदी कहाँ पर है, राइट, क्योंकि world river water, river system भी जो है वो आपके टॉपिक में है, राइट। तो ये अंबरनिया नाम की नदी जो है वो आप थोड़ा सा याद रखिएगा, ये रशिया में हम लोग को देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर देखने को मिल रही है, आप देख सकते हो किस प्रकार से ये डीजल फ्यूल जो है वो गिरा है यहाँ पे, तो ये चीज बताई गई है। अब देखो रशिया ने अभी recently state of emergency declare कर दी है अपने इस रीजन में। इस रीजन का नाम जो है वो, क्रेस्नोयार्स्क, तो ऐसा कुछ इसका नाम है, इसका प्रोनाउंसिएशन डेफिनेटली कुछ और ही होगा। तो ये वाला जो रीजन हम लोग को रशिया में देखने को मिलता है वहाँ पर इसने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है। अब ये पूरा मामला हुआ कहाँ पे, तो देखो एक थर्मो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है, ये नॉरिल्स्क सिटी जो हम लोग को रशिया में देखने को मिलती है। अब देखो ये सिटी भी इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती है। नॉरिल्स्क सिटी जो है उसको क्या कहा जाता है, निकल कैपिटल कहा जाता है। अब देखो रशिया की निकल कैपिटल क्या है, तो आपको पता होना चाहिए नॉरिल्स्क सिटी। ऐसे क्वेश्चन भी डायरेक्टली जो है वो आ जाते हैं कभी-कभी, ठीक है। अब ये जो सिटी है ये मॉस्को से 3000 किलोमीटर की दूरी पर हम लोग को देखने को मिलती है नॉर्थ ईस्ट में, और यहाँ पर ये जो पूरी सिटी है ये परमाफ्रॉस्ट के ऊपर बनी हुई है। परमाफ्रॉस्ट, परमाफ्रॉस्ट क्या होता है? परमाफ्रॉस्ट एक ऐसी जमीन जो कि काफी ठंडी होती है, बहुत ठंडी है जमीन है, और क्लाइमेट चेंज के चलते यहाँ पर अभी ये जमीन जो है वो वीक हो गई है, राइट, कमजोर हो गई है। अब उसी के चलते हम लोग को देखने को मिला था कि ये जो पावर प्लांट है ये इस जमीन पे था, परमाफ्रॉस्ट पे था, यानी कि ये निकल, निकल सिटी जो हम लोग को देखने को मिलती है वो परमाफ्रॉस्ट में आप देख सकते हो। ठंडी इसलिए भी इतनी ज्यादा है क्योंकि आर्टिक ओशियन में हम लोग को देखने को मिलती है। आप देख सकते हो आर्टिक सर्कल जो है ये उसके अंडर आती है ये नॉरिल्स्क नाम की एक सिटी, और जो कि काफी ठंडा एरिया है ये वाला, बहुत ही ज्यादा ठंडा एरिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलती है। रशिया में आप मेन मैप में देखोगे तो आपको यहाँ पर ऊपर दिखाई देगी बिल्कुल, राइट, ये पूरे रशिया में, तो ये आपको देख-, देखने को मिल रही है, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत ज्यादा जो है वो बर्फ है, बहुत ज्यादा ठंडी है, और उसकी जमीन भी जो है वो, अ, परमाफ्रॉस्ट हम लोग को देखने को मिलती है। अब जमीन जो है वो क्लाइमेट चेंज के चलते वीक हो गई है। वीक होने के कारण यहाँ पर क्या हुआ है कि जिस जमीन के ऊपर ये पावर प्लांट था वो पावर प्लांट जो है वो धस गया, और उस पावर प्लांट के धसने के चलते उस पावर प्लांट में हम लोग को जो ऑयल देखने को मिला, यानी कि जो कंटेनर जो था ऑयल का, डीजल फ्यूल का, वो यहाँ पर फैल गया, लुढ़क गया। तो ये चीज जो है वो इस, इसके कारण, ये पावर प्लांट का जो फ्यूल टैंक जो था उसके पिलर के गिरने के कारण जो है वो ये दिक्कत हो गई, ये पूरा स्पिल जो है डीजल फ्यूल स्पिल ये हम लोग को देखने को मिला, ठीक है। तो ये चीज हमने देखी। और नॉरिल्स्क जो एक सिटी यहाँ पर है रशिया के अंदर गाइस, ये पूरे दुनिया भर की one of the most polluted place है, पूरे दुनिया भर में बहुत ही हेवीली पॉल्यूटेड प्लेस बताई जाती है, बहुत पॉल्यूशन है यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज भी बत-, बताई गई है। अब कंसर्न क्या है, तो इकोलॉजी को डैमेज हुआ, इकोलॉजी को डैमेज यानी कि आप देख सकते हो गाइस तेल गिरा है, डीजल फ्यूल गिरा है, पानी के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा है, पानी के ऊपर फ्यूल गिरता है, ऑयल गिरता है तो उसके ऊपर एक परत बन जाती है, परत बन गई तो ऑब्वियस ही बात है पानी के नीचे जो जीवन है उसको तो नुकसान होना ही होना है, बाहर के जीवन को भी नुकसान होना है। कैसे नुकसान होना है? उस पानी को पीने के लिए जो भी जीव जंतु वहां पे पनप रहे होंगे, उस पानी के ऊपर जो डिपेंडेंट होंगे उनको नुकसान पहुंचेगा। उस ऑयल के कारण या डीजल के कारण वो जो जमीन जो होगी उस पानी के आसपास वो खराब हो जाएगी, वो सड़ जाएगी सॉइल, है ना। तो इसके बहुत ज्यादा नुकसान इकोलॉजी के हैं। इसके अलावा ये जो नदी है अंबर, अंबरनिया नदी, ये जो बहती है इसके पास हम लोग को एक लेक देखने को मिलती है, प्यासीनो लेक, और साथ ही साथ प्यासीना रिवर भी हम लोग को यहां पर देखने को मिलती है। और ये प्यासीना रिवर है, ये कारा सी से लिंक है और ये कारा सी जो है वो आर्टिक ओशियन का एक पार्ट है। तो आप कह सकते हो कि ये जो तेल है ये आर्टिक ओशियन तक को नुकसान पहुंचाएगा। अब आप मैप में वापस चल के आपको मैं दिखाता हूं ये सब लोकेशन। देखिए अगर आप गौर से देखेंगे यहाँ पे तो देखो आपको ये प्यासीना नदी दिखाई दे रही है, ठीक है। और ये वाली जो एरिया यहाँ पर अम्बरनिया नदी हम लोग को देखने को मिलती है और ये वही जो सिटी का नाम मैंने अभी आपको बताया था, निकल कैपिटल जो है रशिया की। अब आप देख रहे हो कि यहां से ये कनेक्ट हो रही है इस नदी से और ये कनेक्ट हो रही है यहां से, और यहां पे क्या है ये देखो कारा सी, कारा समुद्र, ये पूरा हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलता है। और ये कारा समुद्र जो है वो आर्टिक ओशियन से जो है वो कनेक्टेड हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये इस प्रकार से आर्टिक ओशियन को भी जो है वो खराब कर देगा। तो ये चीज भी बताई जा रही है, इसलिए इतना ज्यादा खतरनाक इवेंट हुआ है, राइट। इसके अलावा ये यहां पर सबसे ज्यादा जहर, जहरीला कंपोनेंट डीजल का जो होता है वो लाइट आर्मोमेटिक्स हम लोग को देखने को मिलता है, आरोमेटिक्स, लाइट आरोमेटिक्स डीजल के अंदर सबसे जहरीला पदार्थ। अब क्या है, इस जहरीले पदार्थ जो होते हैं ये पानी में घुल जाते हैं। अब आप इस पदार्थ को निकाल नहीं सकते, ये एक बड़ा इशू है। तो ये दूसरा फैक्टर यहां पर स्थिति खराब होने का कि ये जो डीजल फैला है उसमें सबसे ज्यादा जहरीला पदार्थ है वो पानी में घुल चुका है, क्योंकि ऑयल को तो आप निकाल लोगे ऊपर से परत को, बट उस ऑयल में जो पदार्थ होते हैं इस प्रकार के केमिकल कंपोनेंट वो तो घुल जाएंगे पानी में, घुल गए तो फिर वो एक दो सालों के लिए नहीं, काफी सालों तक वहां पर रहते हैं और काफी सालों तक उस एरिया के जो, जो जीव जंतु वगैरह जो हैं और जो एनवायरमेंट है उसको खराब करते हैं, है ना। तो ये चीज यहां पर बताई गई है। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएंगे कि कौन से ऐसे पांच डैमेजेस हो सकते हैं ऑयल स्पिल के कारण। आप चाहो तो ये दो तीन डैमेज भी जो है वो इस पांच में ऐड कर सकते हो, बट आप पांच जरूर पॉइंट मेंशन करके रखो और अपने पास भी जो है वो लिख कर रखो कहीं पे, ठीक है। और ये जो नदी है गाइस, इसको क्लीन करना भी काफी मुश्किल है क्योंकि यहां पर आसपास कोई रोड नहीं है, रोड नहीं है तो वहां पर वर्कर्स मशीनरी वगैरह नहीं जा पाएंगी, तो इसलिए बड़ी दिक्कत हो रही है। इसलिए तो यहां पर देखो लोग बाग जो है मशीन के बिना यहाँ पे आप देख सकते हो बेचारे पेपर लगाकर जो है वो पन्नी वगैरह के थ्रू जैसे ऐसे निकाल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर रोड कनेक्टिविटी में दिक्कत है यहाँ पे। तो ये एक बड़ी इशू है, तो इसके कारण भी एक गंभीर यहां पर देखने को मिल रहा है। और world wild life fund W W F, इन्होंने डिस्क्राइब किया है कि मॉडर्न रशिया के अंदर ये दूसरा सबसे बड़ा ऑयल लीक इवेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है। इससे पहले 1994 में हुआ था, जो कोमी के अंदर जो नॉर्थ वेस्टर्न एरिया है हम लोग को देखने को मिलता है रशिया का, वहां पर कोमी है, कोमी रीजन पर ये हुआ था, बहुत पहले 1994 में ऑयल गिरा था और काफी महीनों तक जो है ये ऑयल हम लोग को देखने को मिला था। अभी जो डीजल गिरा है इसमें तो केमिकल कंपोनेंट काफी खतरनाक है, राइट, तो उससे वहां का एरिया जो है वो उसको काफी नुकसान हो सकता है। तो एक तो आप लिखकर बताइए पांच डैमेजेस जो है वो क्या हो सकते हैं ऑयल स्पिल के कारण और उसको कैसे टैकल करेंगे, उसके तीन तरीके आप लिखकर बताइए, ठीक है। तो ये दो चीज आपको लिखनी है और बस आज के लिए इतने ही टॉपिक्स थे, बट अभी कहीं जाना नहीं है। अभी थोड़ी देर में आगे ही इस वीडियो के एक टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जाएगा, हमारी टीम ने वो टेस्ट बनाया है। मैं जो आपको टेस्ट प्रोवाइड कराता हूं वो आज से फिर आपको शुरू हो गए आपके लिए टेस्ट। और जो बच्चे, जिन बच्चों को नहीं पता है, जो हमारे जो, जो आप आज पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर जो रेगुलर व्यूअर्स हैं जिन्हें वो वाला वीडियो नहीं देखा जिसमें मैंने आपको एक टाइम प्लान बताया अपने एक नई टेस्ट सीरीज का जो कि आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगी इसी चैनल पे, तो आप इसी चैनल पे यूट्यूब के ओनली current affair चैनल पे आप जाकर देख लीजिए। अभी इसी लेक्चर के मतलब पहले वाले एक दो लेक्चर आप देखोगे वहां पे तो आपको मिल जाएगा, राइट। आप और इस, इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन पे भी मैं जो है वो उस टेस्ट सीरीज का लिंक जो है वो आपको प्रोवाइड करा देता हूं, ठीक है। तो ये चीज थी पूरी और आज बस इतने ही टॉपिक्स थे। आज मैं आपको सिर्फ एक ही होमवर्क दे रहा हूं, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। बहुत बार ये टॉपिक मैं आप लोग को पढ़ने के लिए कह चुका हूं, पढ़ लो अच्छे से। इससे रिलेटेड और इंडिया चाइना रिलेशंस के बारे में बढ़िया से नोट्स बना के रखो, क्योंकि इनसे रिलेटेड मेंस में क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। प्रीलिम्स में भी आ सकते हैं, तो इसलिए तैयारी अपनी पूरी जम के रखो। और बस इतने ही थे गाइज। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा, ये पूरा अभी तक मैंने जो भी टॉपिक्स पढ़ाए हैं समझ में आ गए अच्छे से, तो लाइक का बटन तुरंत हिट कर देना और इस लेक्चर को जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिएगा। और, और ये होमवर्क जो है उसका आपको हैंड रिटन नोट्स बनाना है, और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। होमवर्क करने से पहले ये नोटिस है इंग्लिश हिंदी दोनों में, इसको एक बार पढ़िएगा, उसके बाद फिर होमवर्क अटेम्प्ट कीजिएगा, राइट। और अगर आप civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन नंबर पर कॉन्टैक्ट करके हमारे पेड कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर कंप्लीट तैयारी करवाई जाती है आपको civil services एग्जामिनेशन की। और वेरियस हमारे पास अलग-अलग, जैसे आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के लिए एक अलग टेस्ट सीरीज है। अभी आप ये जो पूरा वीडियो देख रहे हैं इसकी सिर्फ अगर आपको इसी वीडियो की, अ, वो चाहिए, PDF चाहिए, या फिर आपको current affairs की सिर्फ और सिर्फ current affairs की PDF चाहिए, तो उसके लिए भी एक अलग से काफी अफोर्डेबल पेड कोर्स है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और टेलीग्राम के एप्लीकेशन पर जाकर इन यूजर नेम्स को आप सर्च करेंगे तो आपको हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, जहां पर हम लोग आपको फ्री में study मटेरियल्स प्रोवाइड कराते हैं एंड लेक्चर्स की नोटिफिकेशन अपडेट्स भी आपको वहीं पर मिल जाती है। तो चलिए फिर गाइस अब मिलेंगे हम लोग कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.